हेलो एवरीवन, आज की क्लास में मैं आप लोगों को जो आपका क्लास टेंथ का चैप्टर नंबर 14 है statistics, उसको कराऊंगी आपकी support material की बुक से। तो चैप्टर हम अपना लास्ट क्लास में स्टार्ट कर चुके हैं, जिसमें हमने क्वेश्चन नंबर कहाँ तक कर लिए थे, वन टू एट क्वेश्चन हमने कर लिए थे। क्वेश्चन नंबर नाइन हमने इसलिए नहीं किया था क्योंकि वो एमसीक्यू क्वेश्चन था और उसमें कई सारे पार्ट्स थे, ठीक है। तो चलिए फिर आज देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन हमारे पास है क्या। एक बार आप लोगों को मैं फिर ये चीज़ बताऊंगी कि ये जो चैप्टर है statistics आपका इस बुक से बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें हर तरीके के क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे। तो जब आप अपनी एनसीईआरटी कर लो तो इस बुक से इस चैप्टर को ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। चलिए आते हैं हम अपने क्वेश्चन नंबर नाइन पे। इस क्वेश्चन में आपसे फर्स्ट पार्ट में क्या कह रहा है, if the class interval of a frequency distribution are one to 10, 11 to 20, 21 to 30 and so on, then the size of each class. आपको क्लास का साइज़ बताना है। तो अगर आप ध्यान से देखें तो जो ये क्लास इंटरवल है ये कंटिन्यूएशन में नहीं है, कंटिन्यूस सीरीज़ नहीं है। तो हम क्या करते हैं, पहले इसको कंटिन्यूस सीरीज़ बना लेते हैं। तो अगर मैं इसको बनाऊंगी तो 0.5 टू 10.5 आएगा। Then दूसरी वाली देखें तो वो होगा 10.5 टू 20.5 हो जाएगा। उसके बाद देखें तो 20.5 टू 30.5 हो जाएगा। ऐसे ये चलता रहेगा। आपको पता है कि लोअर लिमिट से 0.5 माइनस कर दो और अपर लिमिट में क्या करो, 0.5 प्लस कर दो, तो आपकी जो डिसकंटिन्यूस क्लास इंटरवल होती है ना, वो कंटिन्यूस क्लास इंटरवल में चेंज हो जाती है, ठीक है। अब आपको यहाँ पर क्लास साइज़ बताना है। क्लास साइज़ मतलब इन दोनों के बीच का गैप। तो वो कैसे निकालते हैं, अपर लिमिट माइनस का लोअर लिमिट। तो अपर लिमिट है मेरी 10.5, लोअर लिमिट है मेरी 0.5। सॉल्व करोगे तो 10 आएगा। आप कोई सी भी क्लास इंटरवल ले लो, ज़रूरी नहीं है यही वाली लेनी है, ये भी ले सकते हो, ये भी ले सकते हो, एंड जो आगे है वो उनमें से भी कोई ले सकते हो, सब में 10 ही आएगा डिफरेंस, ठीक है। तो इसका आंसर बी आ जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट में कह रहा है if the class interval of frequency distribution are one to ten, eleven to twenty, twenty one to thirty and so on, then the upper limit of twenty one to thirty. Again upper limit बतानी है। कई बार हम लोग जल्दबाजी में थर्टी लगा देते हैं, लेकिन वो गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि ये कंटिन्यूएशन में नहीं है, कंटिन्यूअस सीरीज नहीं है। तो पहले चेंज करना पड़ेगा। तो आप पूरी फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन को चेंज ना करके जिसकी आपको लिमिट बतानी है सिर्फ उसको चेंज कर लो। तो ये हो जाएगा आपके पास 20.5 और ये हो जाएगा आपके पास 30.5। तो अपर लिमिट तो यही होती है ना, ये तो हमारी लोअर लिमिट होती है। तो अपर लिमिट आ गई मेरी सी। क्लियर है? चलिए थर्ड वाले पार्ट पे आता है अब हम यहाँ पर। इसमें आपसे क्या कह रहा है, कंसिडर द फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन. एक फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन दे रखी है, कह रहा है अपर लिमिट बताओ मीडियन क्लास की। पर मीडियन क्लास तो हमको निकालनी पड़ेगी ना यहाँ पर, तभी तो हम अपर लिमिट बता पाएंगे, है ना। और अगर आप ध्यान से देखें तो ये कंटिन्यूएशन में अगेन नहीं है, तो दोबारा करेंगे इसको। तो इस पार्ट को हम यहाँ पर कर लेते हैं, पहले कंटिन्यूस सीरीज़ में अपनी क्लास इंटरवल को बना लेते हैं।
तो आपके पास ज़ीरो टू फाइव था तो minus zero point five to five point five हो जाएगा, then five point five to eleven point five हो जाएगा, क्योंकि सिक्स टू इलेवन था ना शायद, then eleven point five to seventeen point five हो जाएगा, फिर सेवनटीन पॉइंट फाइव से लेके आपके पास ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव हो जाएगा। एक बार क्रॉस चेक कर लेते हैं, ट्वेंटी थ्री है, देन ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी नाइन है, तो twenty three point five to twenty four point five हो जाएगा। ठीक है, फ्रीक्वेंसी की अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो थर्टीन, टेन, फिफ्टीन, एट और इलेवन है, तो थर्टीन, टेन, उसके बाद अगर हम देखें तो हमारे पास फिफ्टीन था, फिर एट था, फिर इलेवन। अब पहले मुझे सी एफ निकालनी पड़ेगी क्योंकि मीडियन क्लास में इसी से ही निकाल सकती हूँ, है ना। तो फर्स्ट नंबर थर्टीन ही रहता है, अब उसमें टेन को प्लस करेंगे ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री में फिफ्टीन को प्लस कर दो थर्टी एट, थर्टी एट में एट को प्लस करो फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स में इलेवन को प्लस करो फिफ्टी सेवन। इसका मतलब फ्रीक्वेंसी का टोटल आपके पास कितना है, फिफ्टी सेवन है। ठीक है, अब मुझे एन बाय टू चाहिए तभी तो मैं मीडियन क्लास निकाल पाऊंगी, तो एन बाय टू आपको चाहिए होता है, तो इसका मतलब एन हमारे को यहाँ मिल ही गया फिफ्टी सेवन है, डिवाइडेड बाई ये टू हो जाएगा। लेकिन अगर आप देखें तो ये आपके पास यहाँ पर पॉइंट में इसका आंसर आएगा, है ना। तो जब आप इसको डिवाइड करेंगे तो टू टू जब फोर हो जाएगा, देन यहाँ पर अगर हम करके देख लें एक बार डिवाइड, तो टू टू जब फोर हो जाएगा, वन यहाँ सेवन यहाँ, टू एट जब सिक्सटीन हो जाएगा, वन पॉइंट लगा के फाइव, ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव आपका यहाँ पर आ रहा है। ठीक है, अब इसको आप अपनी सी एफ में ढूंढो, तो सी एफ में ये यहाँ मिलेगा थर्टी एट, क्योंकि ऊपर वाला ट्वेंटी थ्री तो छोटा नंबर है ना इससे, ठीक है ना। ये आ गई आपकी मीडियन क्लास, बिल्कुल ध्यान से समझना क्वेश्चन को, ये मीडियन क्लास आ गई 11.5 टू 17.5। मुझे अपर लिमिट बतानी है, अपर लिमिट क्या हो जाएगी 17.5, ऑप्शन में देख लो बिल्कुल है, ठीक है, क्लियर है। चलिए अब हम क्या करते हैं यहाँ पर इसका फोर्थ पार्ट समझते हैं। फोर्थ पार्ट है डेली वेजेस आपको दे रखे हैं यहाँ पर of a factory workers are recorded. तो कितनी दे रखे हैं यहाँ पर, नंबर ऑफ वर्कर्स और डेली वेजेस आपको यहाँ पर क्वेश्चन में दे रखे हैं। कह रहा है लोअर लिमिट बताओ मॉडल क्लास की, तो मॉडल क्लास तो वो होता है ना जिसकी फ्रीक्वेंसी जो है वो सबसे ज़्यादा होती है। तो अगर मैं यहाँ पर देखूँ तो मेरी हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी ये 27 है, तो ये मेरी मॉडल क्लास होगी, लेकिन फिर दोबारा ये आपके पास कंटिन्यूअस सीरीज़ में नहीं है, तो सिर्फ इसी वाले को ही चेंज कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा 126.5 टू 132.5। अब इसमें लोअर लिमिट कौन सी है, यही वाली तो है, ये आपका आंसर आ गया। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स में कह रहा है फॉर द फॉलोइंग डिस्ट्रीब्यूशन, दोबारा एक डिस्ट्रीब्यूशन दे रखी है, the sum of the lower limit of median class and modal class. आपको लोअर लिमिट का सम निकालना है, मॉडल क्लास का भी और किसका, मीडियन क्लास का भी। तो देखो मॉडल क्लास का तो आप यहाँ से निकाल सकते हो, ये आपकी मॉडल क्लास है क्योंकि हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी है, और अगर आप देखें तो ये कंटिन्यूअस सीरीज में है आपके पास, है ना। तो लोअर लिमिट इसकी तो फिफ्टीन आ गई जो मुझे लेनी है। अब बात आती है मीडियन क्लास, इसकी कौन सी लें, सीबीएसई में आया हुआ क्वेश्चन है ये आपके पास। तो अगर मैं यहाँ से अपना एफ का टोटल देख लूँ कि मेरे पास एफ का टोटल है कितना और अपनी सी एफ निकाल लूँ तो मुझे पता चल जाएगा, है ना। अब बात आती है एफ का टोटल करना पड़ेगा। तो देखो टेन में अगर आप फिफ्टीन को प्लस करोगे तो ट्वेंटी फाइव आएगा, ट्वेंटी फाइव में ट्वेल्व को प्लस कर दो, देन उसमें टोटल ट्वेंटी नाइन प्लस कर दो तो ये हमारा सिक्सटी सिक्स आ रहा है। अब अगर मैं अपनी सी एफ यहाँ पर निकाल लूँ तो पहली तो मेरे पास टेन रहेगी, दूसरी मेरे पास कितनी हो जाएगी, दोनों को प्लस करके ट्वेंटी फाइव हो जाएगी। देन ट्वेंटी फाइव में क्या करूँगी मैं, ट्वेल्व को प्लस कर दूँगी, थर्टी सेवन, थर्टी सेवन में क्या करूँगी मैं, ट्वेंटी को प्लस कर दूँगी तो मेरे पास आ जाएगा फिफ्टी सेवन। अब फिफ्टी सेवन में मैं क्या करूँगी, नाइन को प्लस कर दूँगी तो सिक्सटी सिक्स। तो एन, एन बाई टू मेरे पास होगा सिक्सटी सिक्स अपॉन में टू, मतलब कि थर्टी थ्री हो जाएगा। तो थर्टी थ्री मेरा इस वाली में लाई करता है, one two three, one two three ये वाली में। तो ये मेरे पास क्या आ गई, यहाँ पर मेरी मीडियन क्लास आ गई, ये मेरे पास मॉडल क्लास है। दोनों की लोअर लिमिट एक की टेन है, एक की फिफ्टीन है। अगर मैं दोनों को प्लस कर दूं, टेन प्लस फिफ्टीन करूँगी तो कितना आएगा, ट्वेंटी फाइव ही तो आएगा। तो मेरा आंसर आ गया यहाँ पर ट्वेंटी फाइव। क्लियर है। चलिए इसी का ही लास्ट पार्ट है, वो है आपके पास the median and the mode respectively of a frequency distribution are twenty six and twenty nine. आपको क्वेश्चन में मीडियन दे रखा है ट्वेंटी सिक्स और आपको क्वेश्चन में मोड दे रखा है कितना, ट्वेंटी नाइन। आपको क्या करना है, यहाँ पर मीन को फाइंड करना है। मैंने आपको जब लास्ट क्लास में ऊपर के क्वेश्चंस कराए थे तब भी इन तीनों के बीच में एक रिलेशन आपको बताया था, अगर आपको याद हो तो। और यहाँ पर इस बुक में दिखाया भी था वो रिलेशन कहाँ लिखा हुआ है, ये रहा वो रिलेशन। जो मोड होता है वो क्या होता है, three median minus two mean होता है, ये आपको याद रखना है। Mode is equals to three median minus two mean. अब इसी को यहाँ लगा दो बस, तो यहाँ पर है आपके पास मोड इज इक्वल्स टू में आपके पास थ्री मीडियन माइनस का है आपके पास टू मीन, ठीक है। मोड आपको क्वेश्चन में ट्वेंटी नाइन दे रखा है, मीडियन आपको क्वेश्चन में ट्वेंटी सिक्स दे रखा है, माइनस का टू मीन मैंने ऐसे ही रहने दिया। अब अगर मैं यहाँ पर देखूँ, पहले मैंने क्या किया, थ्री को ट्वेंटी सिक्स से मल्टीप्लाई कर दिया, सेवेंटी एट आ गया। इस ट्वेंटी नाइन को इधर ले आई मैं और इस टू मीन को मैं इधर ले गई, ट्रांसपोज किया है और कुछ नहीं किया। सेवेंटी एट में से ट्वेंटी नाइन जाएगा तो आपके पास फोर्टी नाइन बचेगा, तो टू मीन यहाँ पर है इज इक्वल्स टू में फोर्टी नाइन। बस मीन यहाँ से निकल गया, कितना निकल जाएगा, फोर्टी नाइन अपॉन में टू डिवाइड कर दो, तो जब आप डिवाइड करोगे तो ट्वेंटी फोर पॉइंट फाइव आएगा। इसका मतलब आपका यहाँ पर कितना आ गया मीन, वो आ गया आपके पास यहाँ पर twenty four point five B. Clear है, क्वेश्चन नंबर नाइन क्लियर हो गया। कहीं भी डाउट हो कमेंट करके पूछ लेना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, क्योंकि इसके कई पार्ट्स आपके पास क्या है सीबीएसई में आए हुए हैं। चलिए अब हम अपना क्वेश्चन नंबर टेन यहाँ पर देखते हैं। तो इस क्वेश्चन में आपसे क्या कह रहा है, find the class mark of the classes. दो क्लासेस आपको दे रखी हैं, इसका क्या करना है, आपको क्लास मार्क निकालना है। तो वो कैसे निकलता है हमारा, अगर हम upper limit plus lower limit कर दे, डिवाइडेड बाय टू कर दे तो निकल जाएगा। तो टेन और ट्वेंटी फाइव है, यहाँ लिख लेते हैं इसको।
Class mark of 10 to 25। देखो इन दोनों को प्लस करो और डिवाइड कर दो 2 से, तो ये आ रहा है 35 और डिवाइडेड बाय आपके पास कितना हो जाएगा 2, तो आपका आंसर कितना आ जाएगा 17.5। ऐसी क्लास मार्क ऑफ दूसरा कितना था आपके पास 35 एंड 55, 35 टू 55। अब वो कैसे निकलेगा, 35 में 55 को प्लस कर दो, डिवाइड कर दो 2 से, 5 प्लस 5 10, 5 प्लस 3 8 प्लस 1 9, तो ये आपके पास आ जाएगा 45। क्लियर है क्वेश्चन नंबर 10। कहीं भी डाउट हो पूछ लेना, ये 1 मार्क में क्वेश्चंस आ जाते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 11 आपके पास है फिल इन द ब्लैंक्स, इसको और करते हैं, फिर हमारे पास शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन शुरू हो जाएंगे। तो अगर हम अपना क्वेश्चन नंबर 11 देखें यहाँ पर, तो फिल करना है इसमें सिर्फ आपको। अभी मैंने आपको बताया मोड इज इक्वल्स टू में क्या होता है, 3 मीडियन माइनस का 2 मीन, पहला तो यही आ गया, बहुत आसान था, ठीक है। नेक्स्ट कह रहे हैं an ogive curve is use to determine. देखो एक ओजाइव कर्व होता है वो किस लिए यूज़ किया जाता है, मीडियन को निकालने के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। इसका अलग से कंसेप्ट है, उसकी एक सेपरेट वीडियो बना दूंगी, उसमें समझा दूंगी। फिलहाल के लिए आप इसको याद कर लो कि एक ओजाइव कर्व मीडियन निकालने के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है if the point of intersection of more than और लेस देन ओजाइव is, यहाँ पर है 20.5 एंड 30.7, then the value of median. अब आपको यहाँ पर मीडियन की वैल्यू निकालनी है। देखो मोर देन और लेस देन जो है ना, ये आपकी में है नहीं ये वाला कंसेप्ट अभी, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में, तो इसमें मैं आपको अभी शॉर्ट में बता देती हूँ होता क्या है। जो आपको पता है कि जो फर्स्ट वाली वैल्यू होती है वो एक्स की होती है और सेकंड वाली वाई की होती है, है ना। तो जब मोर देन और लेस देन के ओजाइव इंटरसेक्ट करते हैं ना, तो मीडियन की वैल्यू हमेशा वो होती है जो एक्स एक्सिस की वैल्यू होती है, एक्स एक्सिस पे जो होती है। इसका मतलब हमारे पास यहाँ मीडियन हो जाएगा 20.5। तो अगर इनकेस एग्जाम में कोई ऐसा क्वेश्चन आप पे आता है फिल इन द ब्लैंक्स की फॉर्म में, तो हमेशा ध्यान रखना कि जो एक्स एक्सिस वाली वैल्यू होती है ना, वो मेरा मीडियन होता है, ठीक है। नेक्स्ट मैं आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है, इसमें कह रहा है the mode of frequency distribution is determined graphically by. Graphically आप मोड किससे डिटरमाइन कर सकते हो, जैसे ओजाइव कर्व हम मीडियन के लिए यूज़ करते हैं, तो मोड के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, वो हम यूज़ करते हैं हिस्टोग्राम। पता है ना हिस्टोग्राम क्या होता है, जो बिल्कुल चिपक के एकदम, जिसमें एक भी बार्स नहीं छूटते, इस फॉर्म में ऐसे बनता है, उसको बोलते हैं हिस्टोग्राम, ठीक है। नेक्स्ट में कह रहा है if the mode is 8 and median mean is also 8 then the median will be. Again ऊपर वाला फॉर्मूला अगर मैं यहाँ पर यूज़ करूँ, मोड मुझे 8 दे रखा है, माइनस का यहाँ 3 मीडियन मेरे पास ऐसे ही रहेगा, माइनस 2 मीन वो भी मुझे यहाँ 8 दे रखा है, तो 8 यहाँ पर 2 8 जा 16 हो जाएगा, अपॉन में 3 इज इक्वल टू में मीडियन आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर अगर आप इसको प्लस करेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, यहाँ पर 24 अपॉन में 3, तो मीडियन की वैल्यू आपके पास कितनी आ जाएगी, 8 आ जाएगी। सिर्फ कैलकुलेट करनी थी, फॉर्मूला याद हो तो ईजिली हो जाएगी, ठीक है। Next the measure of central tendency which can not be determined graphically. Graphically सिर्फ आप मीन को डिटरमाइन नहीं कर सकते, बाकी मीडियन को ओजाइव कर्व से कर सकते हैं एंड मोड को आप हिस्टोग्राम से कर सकते हैं, सिर्फ मीन को नहीं कर सकते हो।
क्लियर। नेक्स्ट मैं आपसे कह रहा है if the class mark of a continuous frequency distribution are 22, 30, 38, 46, 54, 62, then the class corresponding to class mark. देखो इस क्वेश्चन में आपको क्लास मार्क दे रखा है और आपसे क्लास इंटरवल पूछ रहे हैं। अभी तक के क्वेश्चंस में आपने क्लास इंटरवल से क्लास मार्क निकाला है, है ना। अब अगर आप इनके बीच का गैप देखें तो एट एट का गैप मुझे सबके बीच में दिख रहा है, दिख रहा है ना। तो जब भी आपको क्लास मार्क दे रखा हो तो उनके बीच का गैप निकालो, एट है। अब एक बार फोर इसमें से माइनस कर दो, इसका हाफ, और फोर ही इसमें प्लस कर दो। जो भी आपका क्लास मार्क का गैप होता है ना, उसका हाफ माइनस करना है और उसका हाफ ही प्लस करना है। तो 46 में 4 माइनस करेंगे तो 42, और 46 में 4 को प्लस करेंगे तो कितना आ जाएगा, 50 आ जाएगा। तो ये आपकी क्या आ गई, क्लास इंटरवल आ गई है। आप इसे क्रॉस चेक भी कर सकते हैं, दोनों को प्लस करके 2 से डिवाइड करके आपका 46 ही आना चाहिए, क्योंकि वो इसी का ही क्लास मार्क है। क्लियर है। चलिए अगर अब हम इसका नेक्स्ट देखें, अभी इसके और भी पार्ट्स हैं इसमें। तो यहाँ पर आपसे क्या कह रहा है, construction of cumulative frequency distribution table is useful. Construction of cumulative C F किस में निकालते हैं हम, मीडियन में ना, तो बस सीधा सीधा लिख दो median. Clear. Next the step deviation formula, आपको यहाँ पर फॉर्मूला लिखना है स्टेप डेविएशन का, किसका, फॉर फाइंडिंग मीन, मीन निकालने का। तो वो होता है X bar is equals to में, यहाँ मीन है ये, इज इक्वल्स टू में A plus summation F I U I upon में समेशन एफ आई होता है और इंटू में आपके पास एच होता है। Clear. Next the formula to find median of a group data. तो ग्रुप डेटा का फॉर्मूला क्या होता है आपके पास मीडियन निकालने का, वो होता है L plus N upon two minus का आपके पास होता है सी एफ अपॉन में आपके पास होता है एफ इंटू में आपके पास होता है एच। तो फॉर्मूलेज भी याद कर लेना, ये भी आ सकते हैं आपके पास। क्लियर है। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पर देखें तो क्या कह रहे हैं, the formula to find mode. अब मोड का फॉर्मूला भी लिख ही दो, जब इतने सारे फॉर्मूले मीन का और मीडियन का पूछ लिया है तो मोड का भी लिख देते हैं। तो वो होता है एल प्लस में यहाँ पर होता है एफ वन माइनस का एफ नॉट अपॉन में होता है आपके पास टू एफ वन माइनस का एफ नॉट माइनस का एफ टू इंटू में आपके पास होता है H. Clear. Next the range of the observation. Range का मतलब होता है हाईएस्ट माइनस लोएस्ट, सबसे बड़ा में से सबसे छोटे को माइनस करना। तो सबसे बड़ा नंबर अगर मैं यहाँ देखूँ तो 255 है और सबसे छोटा नंबर अगर मैं यहाँ पर देखूँ तो मेरे को 103 दिख रहा है, ये दिख रहा है आपको भी। माइनस करोगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ पर 2, यहाँ पर 5, यहाँ 1, 152 आपका आंसर। क्लियर। नेक्स्ट में कह रहा है क्लास मार्क क्या होता है, हाफ, अभी हम करके आए हैं, अपर लिमिट प्लस में लोअर लिमिट, तो अपर लिमिट प्लस में लोअर लिमिट डिवाइडेड बाय 2 ही तो होती थी, बस फॉर्मूला ही लिखना है और कुछ नहीं करना। क्लियर है। नेक्स्ट है the median of first 10 prime number. अब आपको मीडियन निकालना है किसका, स्टार्टिंग के 10 प्राइम नंबर का। तो अगर मैं यहाँ पर देखूँ तो प्राइम नंबर्स मेरे पास यहाँ पर लिख लेती हूँ, चलो मैं ये, तो प्राइम नंबर्स मेरे पास कौन कौन से होते हैं, स्टार्टिंग के 10 लेने हैं मुझे। तो 2 3 5 7 इलेवन, थर्टीन, फिफ्टीन नहीं होता, सेवनटीन होता है, नाइनटीन होता है, देन ट्वेंटी वन नहीं होता है, ट्वेंटी थ्री होता है। काउंट कर लेते हैं, one two three four five six seven eight nine, एक और चाहिए, ट्वेंटी नाइन। अब मुझे इसका मीडियन निकालना है, तो एन अगर मैं देखूँ तो यहाँ टेन है, इवन है, है ना। तो इवन के फॉर्मूले में मीडियन कैसे निकलता है, एन अपॉन टू प्लस यहाँ पर होता है एन अपॉन टू प्लस का वन और अपॉन में टू। ये इसका फॉर्मूला है मीडियन निकालने का जब आपके पास इवन हो तो। तो एन है टेन, तो टेन अपॉन में टू प्लस यहाँ आ जाएगा आपके पास टेन अपॉन में टू प्लस का वन और अपॉन में टू, तो ये आ जाएगा फाइव इधर तो फिफ्थ, और यहाँ पर आ जाएगा सिक्स्थ और अपॉन में टू हो जाएगा। अब फिफ्थ पे कौन सा लिखा है यहाँ पर, तो one two three four five, eleven है और सिक्स्थ पे थर्टीन है, तो इलेवन प्लस थर्टीन अपॉन में टू, तो इसका मतलब ये थ्री प्लस वन आपके पास अगर मैं देखूँ तो ये फोर हो जाएगा। अब वन प्लस वन टू हो जाएगा आपके पास, ठीक है ना, और डिवाइडेड बाय टू आपके पास ऐसी ही है, यहाँ पर कट कर दो, ट्वेल्व आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। सिर्फ आपको प्राइम नंबर्स लिखने हैं, वो बिल्कुल ठीक लिखना, अगर आपने वो नंबर्स गलत लिख दिए तो कहीं ना कहीं पर मिस्टेक हो सकती है, ठीक है। नेक्स्ट मैं आपसे क्या कह रहा है यहाँ पर, the assume mean method to find mean, mean निकालने का एज्यूम मीन मेथड, तो mean is equals to A मतलब एज्यूम मीन, प्लस में क्या होता है summation F I D I, upon में क्या होता है समेशन एफ आई, और एच नहीं होता इसमें, बस यही आपका आंसर होता है एज्यूम मीन मेथड में। क्लियर है? तो आज हमने ये वाले क्वेश्चंस कर लिए। अब जो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस है वो हम अपनी नेक्स्ट क्लास से शुरू करेंगे। अभी काफ़ी लेंदी है ये चैप्टर, पूरा चैप्टर हमको कंप्लीट करना है इस बुक से, क्योंकि सारे ही क्वेश्चंस हमारे पास इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। तो देख लो एक बार, सीबीएसई में आए हुए क्वेश्चंस भी इसमें दे रखे हैं, ये लाइन से सारे सीबीएसई में ही आए हुए हैं। टोटल आपके पास फोर्टी फाइव क्वेश्चंस हैं। बाकी के क्वेश्चंस नेक्स्ट क्लास में करेंगे। कहीं भी डाउट हो कमेंट करके पूछ लेना, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इस बुक के कई सारे चैप्टर्स हैं जो हमने कर रखे हैं, सबकी वीडियोस और लिंक जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। वीडियोस चैनल पे अपलोड है, प्लस सबकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो आप इस बुक से चैप्टर्स को करना स्टार्ट कर दीजिए। Thank you.